Hello my YouTube family, welcome to my channel chhotikichhotisiduniya में आप सबका स्वागत करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे और मज़े में होंगे। आज का ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल होने वाला है। आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए कुछ DIYs लेकर आई हूँ। जैसा कि लास्ट वीडियो में मैंने coffee table सजाया था और उन चीज़ों को मैंने DIYs किया था। आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए बेड टेबल लेकर आई हूँ और उसके सारी चीज़ों को DIY किया है। तो चलिए फिर वीडियो में आगे बढ़ते हैं, लेट नहीं करते हैं। लेकिन अगर मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर पसंद आता है तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट सेक्शन में कमेंट करें। चलिए फिर वीडियो में आगे बढ़ते हैं और कुछ नया सीखते हैं।
तो चलिए फिर आज का पहला DIY स्टार्ट करते हैं। आम का सीज़न ख़त्म हो गया पर ये डब्बे हमारे पास रह गए, तो इन डब्बों को कैसे फेंक दे, तो इनका भी DIY करेंगे। यहाँ मैंने इन डब्बों को ले लिया है और इसके ऊपर ये वॉलपेपर मैं लगाने वाली हूँ। तो ये वॉलपेपर भी लाइट कलर का है और इसके ऊपर वुडन प्रिंट दिया हुआ है। इसे पतले पतले स्ट्रिप में कट कर लेती हूँ क्योंकि ये जो सारे डब्बे हैं इनके भी साइड साइड में ये पतला स्ट्रिप्स बने हुए हैं। अब इन स्ट्रिप्स के ऊपर ही मैं ये सारे वॉलपेपर को चिपकाऊंगी कुछ इस तरीके से। इसे एक साथ ओपन नहीं करेंगे, बट इसे स्लोली स्लोली नीचे की तरफ जो स्टिकर की तरह रहता है उसे हम धीरे धीरे इस तरीके से रिमूव कर लेंगे ताकि इसमें अच्छे से चिपक जाए। अब ये नीचे की तरफ जो साइड में एक्स्ट्रा पेपर्स रह गए हैं इसे सीजर के हेल्प से कट करके इसे अंदर की तरफ से अच्छे से चिपका लेंगे ताकि ये फिनिशिंग लुक आए। अब ये मैंने एक स्ट्रिप में चिपकाया है, उसी तरह मैं दूसरे स्ट्रिप में भी चिपका लेती हूँ और साइड वाले एक्स्ट्रा पार्ट को अंदर की तरफ इस तरीके से पेस्ट कर लेती हूँ। इसी तरह सारे स्ट्रिप्स को चिपका लेती हूँ और ये एक साइड के स्ट्रिप्स को चिपका लेती हूँ। उसके बाद दूसरे साइड्स जो है उधर के भी स्ट्रिप्स को इसी तरह से चिपका लेती हूँ। तो ये साइड स्ट्रिप्स जो है इसे भी इस तरीके से ओपन करके इनके स्टिकर्स को चिपका लेती हूँ। ये अच्छे से चिपक जाता है। यहाँ आप चाहे तो फेविकॉल का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इसमें ऑलरेडी अच्छे से चिपक जाता है, इसीलिए ज़रूरत नहीं है। इसे फिनिशिंग टच देने के लिए ऊपर की तरफ से इस तरीके से स्टिकर चिपका देती हूँ। तो ये अच्छे से ये वॉलपेपर चिपक जाता है और यह फिनिशिंग लुक आता है। इस तरह के मैंने दो डब्बे लिए हैं और दोनों डब्बे को इसी तरह से मैंने वॉलपेपर से कवर कर दिया है। ऊपर की तरफ इस तरीके से वुडन जो लुक दे रहा था उसे भी मैंने कवर कर दिया। अब ये हमारा बनके रेडी हो गया।
अब टेबल बन के रेडी हो गया तो टेबल में रखने के लिए लैम्प भी चाहिए। अब टेबल लैम्प बनाने के लिए मैं डब्बे ढूंढ रही थी तो मुझे ढूंढते ढूंढते ये अगरबत्ती का डब्बा मिला, जिसकी लंबाई और चौड़ाई काफ़ी अच्छी थी, जो कि जैसा मुझे चाहिए था उस तरीके का मिल गया। तो उसके बाद मैं साइड बाय साइड उसे स्केल से मेज़र करके यहाँ नाइफ़ के हेल्प से उसे कट कर लेती हूँ चारों तरफ से, और इसके जो बीच का पेपर जो है उसे अच्छे से कट करके इस तरीके से इसे रिमूव कर लेती हूँ। तो दोनों तरफ से मैं रिमूव कर लेती हूँ तो ये बीच में खाली हो जाता है। अब इसके ऊपर की तरफ जो थोड़ा बहुत कागज़ जो चिपका हुआ था उसे भी मैं कट कर देती हूँ, नीचे की तरफ बड़ा होल कर देती हूँ ताकि ईज़िली मैं वहाँ पर बल्ब लगा सकूँ। अब यहाँ पर ये थोड़ा मुझे सॉफ्ट लग रहा था तो उसको स्टडी बनाने के लिए मैंने ये कुछ स्टिक्स ले लिए, जो कि झाड़ू का स्टिक है। झाड़ू के, झाड़ू जब टूट जाती है हम उसे फेंक देते हैं तो उसमें ये अंदर की तरफ रहता है, तो उसे वहाँ पर हॉट ग्लू गन की मदद से ये कॉर्नर कॉर्नर में ये सारे स्टिक्स को मैं अच्छे से फिक्स कर लेती हूँ। जब इसे फिक्स कर लेती हूँ तो ये काफ़ी मजबूत दिखता है और अच्छे से स्टडी दिखता है, और इसके एक्स्ट्रा पार्ट को मैं कट कर लेती हूँ। तो इस तरीके से नीचे के एक्स्ट्रा पार्ट को मैं इस तरीके से तोड़ लेती हूँ ईज़िली। अब ऊपर का पार्ट जो था वो थोड़ा मुझे सॉफ्ट लग रहा था, तो इस तरीके से मैंने आ, उसके ही कार्डबोर्ड को कट करके ऊपर से स्टिक्स करके आ, इसे भी थोड़ा स्ट्रॉन्ग पार्ट बना दिया। तो इस तरीके से मैंने ऊपर से चिपका दिया तो ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग हो गया। अब इस तरीके का पेपर हमारे पास नई साड़ियाँ लेते हैं तो इस तरीके का बटर पेपर की तरफ दिखने वाला ये पेपर मिलता है। तो वो पेपर मेरे पास था तो मैंने इसमें साइड बाय साइड इसको पहले चिपका दिया ऊपर से फेविकॉल के हेल्प से। ये अच्छे से चिपक गया चारों तरफ से और ऊपर की तरफ भी कवर कर दिया, नीचे की तरफ छोड़ दिया मैंने। फिर बाद में इसे हॉट ग्लू गन की मदद से अच्छे से चिपका दिया। अब जो मॉल्स में हमें थैले मिलते हैं, बैग्स मिलते हैं, वो वाला ये थैला है जो कि जूट बैग की तरह दिखता है, वाइट कलर का है, तो काफ़ी अच्छा लगा मुझे। मैंने सोचा इसको ही यूज़ कर लूँ, तो इसे मैंने अच्छे से इसे काट लिया और इस डब्बे के ऊपर ही मैंने हॉट ग्लू गन लगा दिया और इस कपड़े को चारों तरफ से अच्छे से प्रॉपर चिपका दिया। चिपकने के बाद ये साइड का जो पार्ट था उसे एक्स्ट्रा पार्ट को मैंने सीज़र के हेल्प से उसे कट करके निकाल दिया, ऊपर की तरफ कवर कर दिया, नीचे की तरफ छोड़ दिया ताकि नीचे की तरफ जो हमने होल बनाया वहाँ से हम इजीली बल्ब लगा सकें। तो ये हमारा टेबल लैम्प बनके रेडी हो गया।
चलिए फिर अपना नेक्स्ट DIY स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने चार आइसक्रीम स्टिक्स ले लिए हैं।
और आइसक्रीम स्टिक्स को टाई करने के लिए यहाँ जूट थ्रेड ले लिया है। इस तरीके से मैं दोनों छोर को टाई कर देती हूँ। इसी तरह दूसरे स्टिक्स को भी टाई कर देती हूँ और चौथे स्टिक्स को भी इसी तरह से कॉर्नर में टाई कर लेती हूँ और एक्स्ट्रा थ्रेड को कट कर देती हूँ। इस तरीके का फ्रेम की तरह दिखने लगता है। तो भाई बेड टेबल है और उसमें कुछ फ्रेम ना रहे, कुछ कोटेशन ना रहे तो मज़ा ही नहीं आएगा। तो यहाँ मैंने फिर से बैग ले लिया है जो कि पेपर बैग आता है। उसको ही मैंने, उसमें बहुत डिफरेंट डिफरेंट कलर्स था तो मैंने उसको फ्रेम के शेप में कट कर लिया और फिर उसे फोल्ड कर दिया। फोल्ड करने के बाद अब इसमें कुछ कोटेशन भी लिखेंगे। तो मैंने स्केच पेन के हेल्प से यहाँ पर मैंने कोटेशन लिख दिया और कोटेशन लिखने के बाद इसे ऊपर की तरफ से हॉट ग्लू गन की मदद से चिपका दिया। तो ये इजीली चिपक गया और नीचे की तरफ भी हॉट ग्लू गन की मदद से इसे चिपका दिया। अब दोनों तरफ से ये चिपक गया तो ये अच्छे से अब हम इसे स्टैंड बनाकर, इसे स्टैंड बनाकर टेबल पे रख सकते हैं। चलिए अब नेक्स्ट DIY स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने रोप ले लिया है, पतला रोप ले लिया है। अब इसे फेविकॉल के हेल्प से इसे राउंड एंड राउंड चिपकाते जाती हूँ। तो इसे छोटा सा ही मैट बनाना है, टेबल के ऊपर रखने के लिए टेबल मैट बनाना है। तो इसे छोटा ही बनाऊंगी, लेकिन इसमें राउंड बाय राउंड ये वाइट वाले जो रोप है इसे लगाते जाती हूँ। तो इस तरीके से इसे राउंड एंड राउंड फोल्ड करते जाती हूँ और इसे चिपकाते जाती हूँ। यहाँ पर मैट बनाने के वक्त आप चाहे तो नीचे पेपर लगा सकते हैं, पेपर को राउंड कट दे करके उसके ऊपर मैट को बना सकते हैं। लेकिन फेविकॉल है तो यहाँ पर ये मैट कभी-कभी पेपर्स में चिपक भी जाते हैं, तो मैंने इसके लिए पेपर का यूज़ नहीं किया है, डायरेक्टली इसमें इसमें ही पेस्ट कर रही हूँ। लेकिन ये थोड़ा सा प्रॉब्लम आता है बार-बार, इसीलिए इसे अच्छे से प्रेस करके इसे चिपका लेना होता है। अब जब ये छोटा सा राउंड मैं रेडी कर लेती हूँ तो इसके ऊपर मैं दूसरे कलर का रोप यूज़ कर रही हूँ। तो वाइट और पर्पल का कॉम्बिनेशन काफ़ी अच्छा लगेगा, इसके लिए मैंने यहाँ पर पर्पल कलर का रोप लिया है और इसे ऊपर से दो तीन लेयर, बहुत बड़ा लेयर नहीं बनाना है, इसमें दो या तीन लेयर ही मैं यूज़ करती हूँ। तो इसे दो तीन लेयर में इसे फोल्ड करने के बाद इसे अच्छे से कट करके इस फेविकॉल से चिपका देती हूँ। अब ये हमारा टेबल मैट छोटा सा बन के रेडी हो गया। अब जब ये मैट बन गया है तो इसके ऊपर फ्लावर पॉट भी रखना है। तो मेरे पास ये छोटा सा ग्लास था, इसमें भी मैंने ऊपर की तरफ से इस तर, ये पर्पल वाले रोप को इस तरीके से फोल्ड कर दिया। तो दो तीन लेयर में इस तरीके से फोल्ड कर दिया और इसे अच्छे से फेविकॉल से चिपका दिया और इसे हम मैट के ऊपर रखेंगे। अब हमारा नेक्स्ट DIY एक flower vase है जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग है और काफ़ी ब्यूटीफुल है। आप इसे ज़रूर देखिए और ट्राई भी कीजिए। इस तरीके का पेपर हमें कपड़े में मिलता है। इसी पेपर्स को मैंने इस तरीके से छोटे छोटे पीसेस में कट कर दिया, किसी तरह के भी पीसेस में। अब यहाँ मैंने कैंडल ले लिया है, इसे इस तरीके से साइड से बर्न कर ले रही हूँ और फिर बुझा ले रही हूँ। तो इसी तरह से आपके पास लाइटर है तो आप लाइटर का यूज़ कर सकते हैं, बट मेरे पास लाइटर नहीं था इसलिए मैंने यहाँ कैंडल का यूज़ किया है। इसी तरह से सारे पेपर को मैं जला लेती हूँ साइड साइड से। तो ये क्रीम कलर का है तो इसके साइड का कल, कलर जो आता है ब्राउन ब्लैक कलर आ रहा है, तो ये काफ़ी अच्छा दिखता है। इसी तरह से मैं सारे पीसेस को इस तरीके से कट करके बर्न कर लेती हूँ। अब यहाँ पर मैंने एक ग्लास बॉटल ले लिया है, उसमें अच्छे से फेविकॉल अप्लाई कर लेती हूँ और ये सारे पेपर्स जो मैंने रेडी किए हैं इसे बारी बारी चिपका लेती हूँ। चिपकाने के बाद ऊपर से एक लेयर और फेविकॉल का अप्लाई करती हूँ ताकि थोड़ा शाइनिंग आए और अच्छे से चिपक जाए। इस तरीके से फेविकॉल मैंने ऊपर से अप्लाई कर लिया है और ये मुझे करने में बहुत मज़ा आ रहा था। पहले मुझे लग रहा था कि शायद ये ख़राब हो जाए, लेकिन पहले हम कुछ भी नहीं सोच सकते हैं जब तक कि हम किसी चीज़ को पूरा नहीं करते हैं। तो जैसे जैसे ये मेरा रेडी होते जा रहा था और जैसे जैसे मैं इसे चिपकाते जा रही होती, आज तक मैंने बहुत सारे DIYs किए हैं, बट ये डी ये मुझे flower vase बनाने में काफ़ी मज़ा आ रहा था। और इस तरीके से मैं इसे चिपकाते जा रही थी, फेविकॉल अप्लाई कर रही थी और ऊपर से इन कागज़ों को चिपका रही थी। जब ये जैसे जैसे ये कंप्लीट होता जा रहा था, ये बहुत प्यारा, बहुत खूबसूरत लग रहा था। इसमें अलग ही लुक, अलग ही कलर, अलग ही टेक्सचर, शेड काफ़ी अलग दिख रहा था और बहुत ब्यूटीफुल लग रहा था। तो इस तरीके से मैंने इसे बना लिया और ऊपर की तरफ जो खाली स्पेस इसका माउथ के पास मैंने ब्राउन कलर अप्लाई कर दिया और अप्लाई करने के बाद पूरा वास बन गया। तो इसे मैंने वार्निश अप्लाई कर दिया और ये मेरा flower vase बन के रेडी हो गया। तो ये टेबल में रख के ये बहुत प्यारा लग रहा था। आप इसका फाइनल लुक ज़रूर देखिएगा, आप मिस मत कीजिएगा। तो चलिए फिर सारी चीज़ें जो हमने बनाई हैं उन चीज़ों को हम टेबल पे सजाते हैं और एक एक करके सारी चीज़ों का एक फुल व्यू लेते हैं।
तो मेरे ये आइडियाज़ आपको कैसे लगे? अगर आइडियाज़ पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट सेक्शन में कमेंट करें। और इस तरह के वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। तो चलिए फिर नेक्स्ट वीडियो में वापस से मिलते हैं नए आइडियाज़ के साथ। Till then bye bye, take care.